हाई दूस्तों, आज जिस प्रोजेक्ट की बात करूँगा ना इस वीडियो में, इस प्रोजेक्ट की खास बात यह है कि पहली बात यह बहुत ही प्राइम लोकीशन पे है, बिलिंग से बाहर निकलते ही आपको फ्लाइवर, मेट्रो ट्रेन, प्लस मेट्रो सेशन और नीचे आपको मेन रोड मिल जाता है, यहां से आपको वेस्टर एक्सप्रेस हाइवे के लिए और स्टेशन के लिए एकसेस मिल जाता है, सिधे-खिदे यह रोड में एकसे स्माल को टच करता है, इसका लोकीशन बहुत प्राइम है, दूसरा, काफी बढ़ा एक लैंड पार्सल है, मैं अभी लास्ट में डिटेल बताऊंगा हूज ओपन स्पेस है आईए कुछ जलकियां दिखाता हूँ मैं उसके बाद फिर आगे मैं डिटेल में बताऊंगा इसको आईए कुछ देखते हैं क्या टाइप का बन रहा है अभी जो हमने आपको जलकियां दिखाया है दोस्तों मैं हूँ विकास बरनवाल सीपी यानि चानल पार्टनर और बिल्डर और प्रपटी कंसल्टेंट एक पर फिर से आपका हरदी का विनंदन करता हूँ हमारे इस यूटूब चैनल बरनवाल में हम लोग प्रपटी के साथ-साथ होम लोन भी कहते हैं अगर आपने हायर रेट ऑफ इंटरस्ट पर लोन ले लिया है और अगर आपको एमाई चादा आरहा है तो बैलेंस ट्रांसफर करना है कम रेट ऑफ इंटरस्ट में उसमें भी हम लोग help करके आपको देते हैं, जिसको balance transfer कहते हैं, top-up लेना हो, mortgage लेना हो, home loan लेना हो, business loan लेना हो, personal loan लेना हो, loan के related भी अगर कुछ काम है, तो आप हमारे उपर दीवर नमर पे phone करें, हमारी loan expert team आपको पूरी help करेगी, loan के related सारे problem को सुल जाने के लिए, हम पूर्सिंट brokerage पे, developer की और से, आगे आईए, property देखते हैं, detail में, sizing, pricing, configuration, कैसा flat का model है, क्या-क्या complex में बना रहे हैं, क्या-क्या है, वो सब चीजे हैं, हमिशते हैं, पिर आगे और बताऊंगा, अभी चलिए, मैं आपको 2BH के दिखाता हूँ, बड़े ही लगजरी flat है य और ये इसका living dining area है, L shape में, इसका पूरा dining area है, इस तरफ living है, इस तरफ आप sofa डाल सकते हैं, TV unit लगा सकते हैं, और अभी मैं जो खड़ा हूँ, ये बिल्कूल आपको actual flat दिखा रहा हूँ, यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं है, sample flat नहीं है, actual building में खड़ा होके मैं दिखा रहा हैं, और उसका बाद, और ये इसके पूरे hall की length है, करीवन solar foot इसका length है, और बाहर छज्जा मिलेगा आपको, करीवन दो से तीन foot का छज्जा मिलेगा आपको, ये फिलाल तो balcony है, ये balcony वाली property है, बट अभी जो मैं बात कर रहा हूँ, 21 number 22 number building का, ये पूरी balcony वाली property, balcony उसमें नहीं बन रहा है, वो पूरे छज्जा वाली property है, उसमें थोड़े से changes है, और ये देखें आप, ये मैं window के side से आपको पूरा cover करके दिखा रहा हूँ, ये flat का structure कैसा है, ये एक बार समझ लें, वास्तु को इन्होंने beautifully धियान में रखा हुआ है, आप ये देखें कि, hall खतम होने के बाद, पहले आपको kitchen दिया हुआ है, kitchen में इस तरफ gas platform, इस तरफ service platform, और बाहर आपको दिया हुआ है, बड़ा साथ dry area, जहां पे आप washing machine दख सकते हैं, और कपड़े धोने और सुखाने का provision कर सकते हैं, और एक बाहर में आपको बहार dry area के साइड से देखें, यहां पे फ्रेज का space दिया हुआ है, टोटल प्रोविजन वेल प्लांड किया हुआ है, इसमें, उसके बाद, ये पूरा इसका kitchen देखा हमने, इसके बाद देखते हैं, इसका common washroom कैसा है, common bedroom कैसा है, master bedroom कैसा है, वो दे size facilities, अभी देखिए, इसके कुछ finishing किया हुआ नहीं है, और इसमें क्या है, कमोड, wash basin, ये जो पूरी तर से बनाया हुआ नहीं है, बट सारे में आपको plumbing accessories जो आएगा, branded आएगा, लेबर लोग खराब कर देते हैं, तो कुछ developers इसको set नहीं करते हैं, वो हिसाब से ही रखा आपको जब ये मिलेगा, तो complete finish करके, सारे plumbing accessories, electrical accessories, सारा आपको washroom का finishing करके, आपको मिलेगा, ये मैंने common washroom दिखाया, इसके बाद आते हैं, इसका non washroom, यानि कि kids bedroom, common work bedroom बोल सकते हैं, जिसमें attached washroom नहीं है, इसका, ये भी 10 फूट का height मिलेगा, यहाँ पर भी बाहर आपको करी दिनी जैसा है, यहाँ नहीं रहेगा, थोड़ी इसकी height नीचे रहेगा, इसी चज्जा जो होता है, उसकी height, हम ऐसा देखें, flat के level से नीचे रहता है, कई बार तो चज्जे को भी convert करके balcony में बना दिया जाता है, वो भी अगर आप बाद में building बनने के बाद अगर permission मिलता है society से तो आप कर सकते हैं, यह इसकी window के side से view दिखा रहा हूँ, common bedroom का, इसके बाद इसको देखते हैं master bedroom इसका, master bedroom यहाँ से start हो रहा है, और master bedroom में भी same है, अभी finishing नहीं की होईगे, space आपको समझ में आ जाएगा और यह आप देख सकते हैं, यह पूरा space है इसका यह मैंने आपको washroom दिखाया, master bedroom का, इसके बाद देखें, यह पूरा बड़ा सा bedroom है, तक इसके आप length देख सकते हैं, यहाँ पर भी बाहर आपको धाई-foot का छज्जा मिलेगा अभी तो balcony है, यह balcony वाला जो सामने जो flat आएगा आपको, 21-25 बिल्डिंग में, उसमें balcony का नहीं चज्जे का प्रोविजन किया हुआ है और एक बार मैं विंडो के साइड से पूरे bedroom दिखा रहा हूँ, इसमें एक और अच्छी चीज दिया हुआ है, यहाँ पर वाड़ॉप पर स्पेस करीबन दो फुट डिफ्ट दिया हुआ है, तो यहाँ पर जब एक बार वाड़ॉप बन जाएगा ना, कबड बन जाएगा ति पूरा स्पेस आपका फ्री हो जाता है, करीबन तीन से चार फुट का स्पेस आपको यूज करने को, मुम्मेंट करने को मिलेगा, एक बार अंदर से पूरे फ्लैट का व्यू देखते हैं, इस तरह वाटर स्टोरेज आ जाएगा, पैसे भी मियर रोड में आप देखें तो थोड़े दिन, तीन से चार महिने में 24 अवर्स वाटर का प्रविजन आने वाला है, हर एक बिल्डिंग हर एक जगह पे, और इनकी जो फिनिचिंग है, वो किस टाइब का रहता है, एक बार आपको मैं पूरा दिखा दूँ, यह इसका पैसेज, दो हाई स्पीड लिफ् यह दो स्टेरकेस, यह एक स्टेरकेस है, यह इसका दूसरा स्टेरकेस है, यह इसका पूरा पैसेज एरिया है, अभी मैं आपको एंट्रेंस लॉबी दिखा रहा हूँ, कितना फिनिचिंग के साथ कैसे बनाते हैं यह लोग, इस तरफ ग्लास, इटालियन मार्वल, ब्लाक परेकरेन आइट, नीच्छे विटिफाइट टाइल्स, और इधर पिसट्निस्ट, गोल्डेन प्लेट्स में बौटी बीदिडिफूल डिजाइन किया हुआ है, इस तरफ दो फिर लिफ्ट दिया हुआ है, इस तरफ दो स्टेरकेस इस तरफ दो फिद लिफ्ट, पैबी है और अभी कुछ और एमेनिटीज और ओपन जो फ्लोर है निका वो मैं आपको दिखाता हूँ आई अभी मैं खड़ा हूँ आप देखें इस तरफ किट्स एक्टिविटी के लिए एंपे थीटर दिया हुआ है और पूरे चारव तरफ खुबसूरत एक माहौल बनाया हुआ ह है यहां पर 22 से 23 बिल्डिंग का पूरा यह कॉंप्लेक्स बना हुआ है आगे क्लब हाउस दिखाता हूँ मैं आपको अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको यह क्लब हाउस है इसका जी प्लस टू का इसमें कुछ हॉल बनाया हुआ है केट्स प्ले एरिया है और इंडोर गेम् सुमिंग पूल खुल खुल हाउस बगार जो आएगा अभी नय जो टावर बन रहा है उसमें आपको सुमिंग पूल क्लब हाउस जीमनाशियम है अलग से और क्लब हाऊस में देने वाले हैं वो अभी रढ़ी नहीं हुआ है वो भी प्लीठ लेबल पे है वो भी मैं आपको अभी मैं खड़ा हूँ बिल्डिंग के साइड पे जो आप देखें ये जी प्लस टू का कंस्ट्रक्शन हो रहा है फिर्स्लाब हो गया है तेकंड स्लाब की तयारी है और फुल स्विग में काम चालू है अभी आगे और डिटेल वगरा जानते है इसका मेजा रोट लोकेशन में वो इतने सारे क्लियर टाइटल ओं टिलिवरी काम कर चुके हैं राज डियाल्टी डवलपर के हैं और इनके जो प्रिवियस प्रोजेक्ट है उसमें एक खास बात दोस्तों यह मैंने देखा है कि कोई भी कस्टमर एक सिंगल कस्टमर का यह कंप्लेन नहीं है कि टाइम पे डिलिवरी नहीं हुआ है टाइम पे डॉक्मेंट नहीं है या ऐसा कुछ है लोन नहीं हो रहा इस तरह कुछ नहीं है सारे टाइटल क्लियर बिफोर टाइम डिलिवरी नहीं दिया हुआ है राज रेयल्टी ग्रूप डवलपर का नाम है जो अभी तक मुंबई में कहीं पे भी ये कॉंसेप्ट नहीं आया है ये जो कनेक्टिविटी है ये बिल्लिंग के जस्ट बाहर निकलते ही आपको मिल जाता है अब आगे समझते हैं 15-20 साल कुरानी कंपनी है बट ये 15-20 सालों में ही काफी अच्छा रेपरिशन बना चुके हैं कुछ बिल्लिंगे बना चुके हैं जो मैं आपको बताता हूँ कुछ बिल्लिंगे इनकी राज फ्लोरेंजा, राज होम्स, राज हरिटेज, जी एन रेसिडेंसी ऐसा इन्होंने कई टावर बनाया है और सब जगह इनके कस्टमर खुश हैं कहीं पर कोई भी कंप्लिन नहीं है 50% तो इनका open area है, 50% में इनोंने construction किया हुआ है, 50 टका इनोंने पूरा open area दिया हुआ है, जहां पर कुछ बच्चों को खेलने के लिए जगह दिया हुआ है, किट्स प्ले एरिया है, कुछ पार्टी, फंसन, वो तो मैं आपको area दिखाया हूँ, आप देखी गए होगे कि कि इनोंने open area दिया हुआ है, पूरे air ventilation, sunlight की कोई कमी नहीं है, इस तरह से इनका planning है, और 22 माले का करीवन 23 wings, यानि 23 building बना रहे हैं ये, जिसमें से 21 और 22 अभी sale करना है, जिसके लिए मैं ये video बना रहा हूँ, हर एक floor पे 4 flat, 2 high speed lift और 2 staircase है, total 2000 unit है, 2000 flats हैं, और flat के अंदर की height रह रहेगी, residential start हुआ है, इसका first floor से, ground floor पे कुछ amenities, कुछ open area रहेगा, अभी जो 22-22 building है, इसमें तो swimming pool club house भी है, जो मैं अभी आगया को दिखाऊंगा, club house पहले बना हुआ है, उसको भी operate करने मिलेगा, यहां के रहने वाले users को, अभी जो इस tower में जो amenities दे रहे हैं, वो अलग ह पार्किंग के लिए tower बना के दे रहे हैं, जहां पे सारी गाड़ियां पार्क होगी, और नीचे का जो ground floor है, वो पूरा पार्किंग free space रहेगा, नीचे आपको गाड़ियां नहीं दिखेगी, नीचे आपको open space पूरा दिखेगा, जहां पे आप easily कोई function बगरा हो, गुमना ह साइकलिंग करना हो, जोगिंग करना हो, सब कर सकते, construction stage जो इस tower का है, first slab है, पहला माला बन चुका है, और second third floor के slab के तयारी है, अपने वीडियो में ने दिखाया भी है आपको, 35% इसका current due है, अगर आप property खरीते हैं, तो 35 टका आपको देना पड़ेगा, चाहे आप loan करके द सारे इसमें NOC बगर भी दिया हुआ है, जो रेरा के website पे आप देख सकते हैं, बिल्डर का position December 2025 है, और रेरा में position इसका December 2026 है, एक साल का buffer time हर एक डवलपर लेके चलते हैं, ये भी लेकर प्रस एक बात का commitment रहता है, मैं देखा हूँ अगर ये December 2025 बोल रहे हैं है, तो आपको air on the time delivery मिलेगा, अभी तक के record के हिसाब से कभी ऐसा नहीं हुआ है, वो pricing को लेकर मैं अभी आके बताता हूँ कि क्या commitment हुआ है, क्यों मैं हर एक developer का pricing सबसे कम में बेच पाता हूँ, यहां से view काफी खुबसूरत है, एक तरप आपको sunrise view मिलता है, एक तरप आपको mountain view flats मिलते ह back side में आपको creek view मिलता है, और city view मिल जाता है, तो चारो तरप से आपको 360 open view मिलता है, कोई यहां पे obstacles नहीं है building के आसपास में, दूसरी एक अच्छी बात है, हिंदू families के लिए कि यहां पे पूरे के पूरे हिंदू locality के लोग हैं, और अंदर ही कुछ मंदिर बंदिर का भी business account हो, दोनों जगह पे भी, और loan के लिए भी दोस्तों हम लोग पूरा काम करते हैं, जिसमें कि अगर किसी bank से आप ज्यादा rate of interest पे loan उठा चुके हैं, तो वहां पे आप balance transfer करना चाहें, कम rate of interest में, तो उसमें भी हम आपको help करेंगे, top up लेना चाहें, mortgage करना चाहें, business loan ले में pricing और sizing पे, इसके पहले मैं कुछ amenities और connectivity आपको बता दूँ, इसमें जो amenities हा रहे हैं, वो सारी amenities हाएगा, जिसमें swimming pool, club house, multipurpose hall, banquet hall, barbq pit, multipurpose court, bicycling, car parking space, zumba in aeropics room, toddler zone, entrance, lobby, tree, courtyard, service counter, open party area, school bus, kids, waiting area, changing room, gymnasium and yoga center, cycling, jogging track, landscape, lounge, family function area, garden and gajewo, celestial turf, indoor games, senior citizen area, kids, play area, sit-out area, steam room, swing corner, plantation, mini stage, amphitheater, laughter area, valley parking, यह सारा कुछ amenities हाएगा, कुछ मैंने बताया नहीं, और यहां का कुछ attraction point, city view, sunrise view, मेरा भाहिंदर रोड से बिल्कुल, touch, creek view, mountain view, flats हैं सारे यहां पर, अब कुछ school, college, mall, theater की connectivity बताऊं, 10 minutes के अंदर आप Western Express highway, दाईशर टोलना का, मेरा road railway station, ब्रसाज mall and multiplex theater, movie max cinema, आयनोक्स ठाकूर mall, गति वदानता hospital, तुंगा hospital, वकाड hospitals, और यहां पर बहुत ही खुबसूरत एक मंदिर बना हुआ है, राधे कृष्ण का इश्कौन मंदिर, पुदार international school, एने डालमिया college, सेंट जबियस high school, यह सब आप 10 minutes के अंदर रीच कर जात प्राइजिंग बताने से पहले कुछ important बाते बता दूँ कि प्राइजिंग को लेके एक बहुत ही sensitive मुद्दा यह है कि दोस्तों हम लोग जो deal करते हैं डवलोपर से, 100-200 flat की deal करते हैं, हमारी खुद की 100 plus team है, 100-200 flat की deal करते हैं तो उसमें प्राइजिंग को लेके बहुत sensitive है आप एक दो property लेंगे आपको प्राइजिंग नहीं मिलेगी, हम लोग 200 property, 100 property बेचेंगे, 200-300 करोड रुपर को देंगे अपने हिसाब से प्राइज करके लेते हैं, particular यह builder नहीं सारे developer की बात कर रहा हूं, जिसका जिसका भी मैं promotion कर रहा हूं अपने YouTube पे, 2-3 lakh view हमारा daily का worldwide है जिस-जिस country में चल रहा है, हर एक country से हमारे पास customers हैं, तो वहां से जो customer की हमारी quantity है, उसके according हम property sale करते हैं, builder से अच्छा खासा price जो negotiate करते हैं wholesale के हिसाब से, वो ही same price हम अपने customers को provide करते हैं wholesale का, दूसरी बात यह है कि इनकी जो holding holding होती है, वो price और इनका देने का जो price होता यह बहुत फरक होता है, पता ना होता ना customer को कि क्या इनका bottom price है, देने वाला price में देखा हूँ, कई बार गरत offer कर देते हैं, और 20-20 लाग, 10-10 लाग रुपय एक्स्टा देखे आ जाते हैं, काफी सारे बारे इसे fight हो जाती है, developer से कि भई, आप इतना price बोल रहे हैं, हमें भी developer के से price चाहते हैं, आप direct मत जाईए, हमारे salesperson के साथ में first time जाईए, क्योंकि एक बार जब आप developer के पास चला जाते हैं, तो 3-6 महीने के लिए tag हो जाते हैं, फिर हम pricing के लिए आपके लिए कुछ नहीं कर सकते हैं, यह बहुत बड़ी problem हो जाती है, कि pricing के लिए बात कर जाऊ, developer कहते हैं, यह हमारे direct customer है, आप इनके pricing पे बात मत करें, वहीं से दिक्कत कड़ी हो जाती है, कि pricing के लिए बात नहीं कर पाते हैं, फिर आपको वहाँ पे महंगा सौधा करना पड़ता है, यह कहीं और आपको घर दिलाना पड़ता है, तो आप हमारे sales team के साथ में जा जोड़ी और 2BHK, 2BHK जोड़ी, इस तरब के flat यहाँ पे available है, 211 को break करके आप 3BHK में convert कर सकते हैं, 22 को break करके आप 5BHK में convert कर सकते हैं, 1BHK का इसमें carpet area है, 470 square foot का एक बड़ा carpet area है, जिसके pricing 65 लाग से 72 लाग के बीच में है, इसमें bottom price मैंने 65 बताया है, बट यह 65 आप लेके मत चले, 65 और 72 के बीच-बीच में कोई price जो है, मैं आपको एक अंदाजा दे रहा हूँ कि इतने price महाँ पे चल रहा है, इसके बाद आप फोन करिये तो मैं बताऊंगा आपको, 2BHK का carpet area है, 620 square foot का है, और इसकी जो agreement value है, flat cost है, 86 लाग से लेके 96 लाग के बीच में, और इसमें parking अगर आप लेना चाहें, तो 6 लाग का parking है, और एक बाद बताता हूँ दोस्तों, यह जो मैंने pricing बताया ना, यह basic flat cost है, कई बार मैं देखा हूँ customer को, यह basic flat cost को ही वो all inclusive price समझ लेते हैं, all inclusive price मैं आपको यहाँ पर announcement नहीं कर सकता हूँ, लेकिन एक approximately automotive यह budget समझ लें, कि 10 से 15%, 13% के आसपास इसके ऊपर all inclusive price के लिए add होगा, जिसमें registration, time duty, GST और other charges में, infrastructure charges में यह सब add हो जाता है, आज इस वीडियो में जो मैंने आपको दिखाया है, information बस इतना ही, इस तरह के नए नए प्रोजेक्ट में में हमेशा कुछ ना कुछ ऐसे फाइदे वाली property तो हमारे पास phone करते हैं, विकास जी हमें property, sell करना है, कुछ सस्ते भाव में sell करना है, पैसों की जुरत है, इस type के जो फाइदे की property आती है, वो भी मैं हमेशा हमारे channel बाल पे डालते रहते हैं, और pre-launch property भी, मैंने कई ऐसे बड़े-बड़े brand जैसे कलपत्रू, लोधा, वादबा रहे जाए रहना नहीं, तीस तरह के pre-launch property हो, इसका भी advance information में अपने channel के थ्रू अपने customers कर पहुचाता रहता है, आपको channel subscribe करने का benefit यह होगा, यह सारा information सबसे पहले आपको मिल पाएगा, और आप उसका benefit ले पाएंगे, ऐसे मैंने हज़ारों लोगों को फाइद करके रखें आगे के वीडियो देखने के लिए, और ये दो वीडियो जो आप वीडियो देख रहे हैं, इसे से related और भी दो प्रोजेक्ट के वीडियो मैं यहाँ पर लगाया है, उपर और नीचे, इसे भी आप click करके जरूर देखें, मिलता हूँ मैं next वीडियो में, तब के लिए दिए जायत, नमस्काया दोस्टो.